चलिए आज जो है टॉपिक में बात करेंगे दोस्तों कि Plinth Beam जो है वो कौन सा स्ट्रक्चर है, सब स्ट्रक्चर है या फिर super-structure. तो आपको मालूम होना चाहिए कि जो अपना building है, building का जो बेसिक कंपोनेंट है, दो कंपोनेंट, वो अपना sub-structure है और दूसरा है super-structure. तो वैसे में जो है Plinth Beam जो कि अपना component of the building है, तो वो कौन सा स्ट्रक्चर है, sub-structure होगा या फिर super-structure. तो इसी सवाल का जो है जवाब ढूंढेंगे और जानेंगे दोस्तों। उससे पहले आप ये जान लीजिए जो अपना स्ट्रक्चर sub-structure है, तो sub-structure है क्या कि पार्ट ऑफ द building जो कि अपना ग्राउंड लेवल से नीचे Construction हुआ है, मीन्स वो पार्ट ऑफ द building, वो स्ट्रक्चर जो अपना Construction जो है ग्राउंड लेवल से हुआ है नीचे। और इसी तरीके से super-structure जो कि अपना above ground level, ground level से ऊपर का जो भी अपना स्ट्रक्चर है वो अपना super-structure. ध्यान देने वाली चीज़ ये है दोस्तों कि कई जगह पर, कितना जगह पर कई लोगों में कन्फ्यूजन ये बना है कि sub-structure, कितना लोग ये बोल देते हैं कि Plinth Beam जो है, Plinth Beam का नीचे का अपना sub-structure बोल देते हैं और Plinth Beam से ऊपर का जो स्ट्रक्चर है वो super-structure. तो ये गलत है। जो भी स्ट्रक्चर अपना ग्राउंड लेवल से ऊपर रहेगा वो अपना super-structure और ग्राउंड लेवल से नीचे रहेगा वो अपना sub-structure. वैसे अगर बात किया जाए कि अपना Plinth Beam का क्या काम है, तो Plinth Beam का काम जो है अपना कॉलम से थ्रू होते हुए लोड जो आ रहा है उसे जो है डिस्ट्रीब्यूट, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट कर लेता है फाउंडेशन के थ्रू। तो Plinth Beam का ये काम है कि यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट करता है अपना लोड को फाउंडेशन में। और साथ में Plinth Beam का ये भी काम है कि कॉलम को टाई करता है एक साथ बांधने के लिए जो अपना Plinth Beam सपोर्ट कर रहा है। इसीलिए जो है Plinth Beam को टाई बीम भी कहा जाता है। इसीलिए जो है Plinth Beam को ट्रांजिशन कंपोनेंट भी बोला जाता है, स्ट्रक्चर का ट्रांजिशन कंपोनेंट, क्योंकि sub-structure और super-structure का जो मीट होता है, जहां पर वो मीट हो रहा है, जो जंक्शन है, जहां पर भेंट हो रहा है, वो अपना Plinth Beam है। इसीलिए जो है Plinth Beam को ट्रांजिशन कंपोनेंट भी कहा जाता है। साथ में आपको ये चीज़ नहीं भूलना है कि जो अपना super-structure है वो कौन सा, किस तरीके का स्ट्रक्चर है, जो कि अपना ग्राउंड लेवल से ऊपर का स्ट्रक्चर, मीन्स Plinth Beam जो है ग्राउंड लेवल से ऊपर स्ट्रक्चर आता है, इसीलिए जो है Plinth Beam क्या हो गया अपना super-structure. वैसे एक चीज़ है जहां पर जो है कंफ्यूजन ज़्यादा हो सकता है कि ग्राउंड बीम और Plinth Beam में, तो ग्राउंड बीम जिस तरीके से वो अपना नीचे होता है ग्राउंड लेवल से नीचे, और फाउंडेशन बीम है, क्योंकि अपना ग्राउंड बीम जो है फाउंडेशन बीम है, तो वो अपना कौन सा स्ट्रक्चर हो गया, तो sub-structure. और Plinth Beam जिस तरीके से Plinth Beam अपना ग्राउंड लेवल से ऊपर है तो वो अपना super-structure. और कई जगह में ये भी होता है कि दोस्तों Plinth Beam जो है ग्राउंड लेवल के लेवल में दिया जाता है और प्लिंथ हाइट न देते हुए Plinth Beam अगर आपका नीचे हो गया, ग्राउंड लेवल से नीचे अगर हो गया, तो Plinth Beam भी अपना क्या हो गया, sub-structure रहेगा, सब super-structure नहीं रहेगा। किसी भी तरीके का जो भी स्ट्रक्चर है वो अपना अगर ग्राउंड लेवल से ऊपर है तभी जाकर वो super-structure, अगर नीचे है तो sub-structure. और यहाँ पर भी एक तरह से ये बोल सकते हैं कि यहाँ पर भी कंडीशन लागू है कि अगर Plinth Beam कि कई जगह पर ये होता है कि Plinth Beam अपना नीचे है तो वो अपना sub-structure रहेगा, और ऊपर है ग्राउंड लेवल से तो वो अपना super-structure होगा। सो यही था दोस्तों, और उम्मीद करते हैं वीडियो कुछ इन्फॉर्मेटिव लगा होगा और Construction रिलेटेड से कुछ नॉलेज आपको गेन करने के लिए मिला होगा। तो ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि Construction रिलेटेड इसी तरह का टॉपिक आपको मिलता रहता है इस चैनल में। सो इजाज़त दीजिए, आपका दोस्त rahul Mahato, मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।